वरुन हाविए यह विए विए ट्रेटरी शेशन की अब हम करने जा रहे हैं यह एक्सपारी स्टी से होंगी हमारी फिन निफ्टी एक्सपारी के इंदर में होंगी 12 मार्च 2024 की चीक है इसमें हम लोग सारा स्टी करेंगे डेटास को पहले हम देखेंगे कि प्राइस का क्या प्राइस का स्ट्रक्चरिंग्स हैं मीन्स प्राइस का क्या प्राइस एक्षिन हैं क्या फंक्शनिंग्स हैं क्या फॉर्मेशन्स हैं किस-किस पॉइंट पर क्या क्या ट्रेट तो इवेंचिली हमें स्टॉडी क्या करना होते हैं कि दूसरी चीजिभ हम कवर रहे हैं तो उसकी क्या पैरल्ल पैरलल कंडिशन से इसे हमें स्टॉडी करना और जितनी के श्रडी को आप अच्छे लिजी करों कि कि सारी case studies जो होती है, उसमें I will be sharing my experience with you, चेक है, right, कुछ भी इसमें predefined नहीं होता, जो उसमें मुझे दिखता है, I just give you the idea on that particular time itself during the video, ठीक है, तो ऐसा बहुत बार होगा कि आप एक case study के अंदर में कुछ सीखोगे, बुसरी case study के अंदर में कुछ पैरलली सीखोगे, क्योंकि कुछ भी predefined नहीं है, जैसे trade punch होए, जैसे trade formations बनी है, जैसे trades हमें punch की है, उसी को हमें system पता है, HTLB system, हम उसी system को simulate करते हैं, price actions देखते हैं, HTLB के साथ में, फिर उस दौरान के अंदर में जब trade formations बनते हैं, तो उसे हमें क्या data's थे, उनको study करते हैं, तो जैसा हम trading के दौरान में सोचते हैं, पैरलली, live क्योंकि आपको you know the systems, you know कि कैसे interactions हैं, अगर पुरानी case studies आपने देखी हुई है, तो you know how exactly the system is going to perform, हमारा सिर्फ focus रहता है कि उस system को हम लोग एक बर simulate करें, उस data's को उसमें देखें, कैसे order flow पे punch हुआ है trade, कैसे उसमें data's थे उसको देखें, चीक है, right, and फिर live उसको simulate करें, चीक है, जितना simulations और जितना data's को हम एच्छी तरीके से analyze करेंगे, उतना ज़्यादा हमारे लिए आपका जो trading का technique है, expiry को समझने का technique है, वो strengthen out होगा, जिसमें से 3 crucial expiry sessions है, fin nifty expiry, nifty and bank nifty expiry, जिसमें भी हमारी trading चल रही है, पर expiry on average हम लोग अभी देख रहे हैं, तो 2.57% grossing कर रहे हैं, right, चीक है, तो अगर 3 expiry होते हैं, तो weekly you're grossing in more than 6%, averagely, ठीक है, 7.5% in fact, ठीक है, तो this is very powerful, right, और अगर max drawdowns देखते हैं, पूरे scenario इसके around 2.13% है, risk reward ratio is 1.7 per trade basis, ठीक है, तो this makes the whole system very powerful, इसलिए अगर आपने system की mastery कर ली, mastery कैसे कर सकते हो, case studies से आप अपनी knowledge को gain कर सकते हो, जो life trading होती हैं, उस पे आप अपना structuring देख सकते हो कि कैसे life trading होई, क्या structuring रहे उस तुरान के अंदर में, कितना powerful trading उसमें punch हुआ, आप उसको live देख सकते हो, उन सारी trading को, ठीक है, right, और इसी का एक higher version आने वाला है, I will be elaborating about that version later on, ठीक है, right, इसी इसी trading का, ठीक है, उसको हम अभी life simulate भी कर रहे हैं, ठीक है, right, eventually, तो अभी आप इसमें parallelly क्या सीखोगे, simulation से सीखोगे, जो price actions है, उससे आप अपनी entry points, data points लेना सीखोगे, data कैसे analyze करते हैं, वो देखेंगे इस दोरान के अंदर में, और parallelly simulate करते चलेंगे trades को, और अगर live देखना है, life समझना है, तो यह आप Tuesday, Wednesday, Thursday, तीन expiries पे directly connect करके, WhatsApp के उपर में, you can take appointments to get these live trades, अगर eligible रहा portfolio, आपका profile portfolio eligible रहा, then in that case, you will be able to take these trades, track these trades live during the expiries and learn abundantly from them, ठीक है, right, तो यह आप उस दोरान के अंदर में सीख पाऊगे, तो let's start, let's begin with the first session, ठीक है, पहले trades से हम begin up करते हैं, 9-15 से इसको हम पहले start करते हैं, ताकि हमें एक idea लग जाए, कि क्या trade formations था इसका, ठीक है, and then let's begin on this, ठीक है, तो let's start on this, इसको हम दुबारा से start करते हैं, right, तो पहले interactions में हमें क्या देखने को मिलता है, कि eventually the price is initially boosting किया, price उपर की तरफ में गया, and then उसने down curving मरानी start करी, एक जगे पर consolidate होना start हुआ, ठीक है, इस दौरान के अंदर में देखते हैं, तो इसने एक dip मारी थी नीचे की तरफ में, और parallelly price उपर की तरफ मूफ कर रहा था, बट उससमें, data's were negative, data's bearish थे उससमें, क्योंकि अगर आप यह time stamp लेके चलते हो, तो this was approximately 10 बच के 9 मिनट, 10 बच के in fact, 9.50 से data's was starting to go down, data's नीचे की तरफ में आने start हो गया थे, PCR was dropping down, तो आप यहाँ पर sell trade formations तो ले सकते हो, but buy trade formations नहीं punch कर सकते थे, इसलिए आपका जो पहला point था, जो यह वाला point था, जो इसने dip down किया यहाँ पर, यहाँ पर हम buying के trades को नहीं लेकर चलेंगे, ठीक है, तो पह data's right, क्या structuring's थी, चीक है, तो उसको study करते हैं, तो सबसे पहले चलते हैं, हम अपने data points पे, 12th March, 10.30 मिनट, चीक है, क्या data's थे, उसमें उसको study करते हैं, तो data's were dropping down from around 9.50, 9.50 से data's constantly drop down कर रहे थे, चीक है, right, PCR was dropping down, चीक है, यहाँ पर consolidate करता है, और यहाँ से drop करना start करता है, तो it was fine, आपको हमें पता था कि यहाँ से, अगर PCR drop कर रहा है, तो there can be a fantastic sell trade on this particular point, चीक है, तो हमने क्या किया, we, order flow पे आप गए, order flow से आपने इसको sniping किया, order flow कि अगर आप sniping देखते हो, तो यहाँ पे आपका एक almost red bar बन रहा है, almost near, एक dodgy है red bar के लिए, चीक है, non-touching है, यह दोनों bars, यह भी non-touching है, यह भी non-touching है, delta bars are non-touching, price bars are non-touching, जब भी ऐसा formation बनता है, this is a crucial point, यह आपके लिए एक अच्छा point होता है, sell trade को करने का, time था approximately 10.30, तो 10.30 के simulation पे चलते हैं, और पहला sell trade perform करते हैं, चीक है, तो 10.30 पे अगर हम option chain पे चलते हैं, 10.30 पे, तो पहले हम देखेंगे spot, चीक है, what was the spot 21044, तो इसके nearest strike कौन सी होगी, 21044 अगर आपका spot है, तो nearest strike will be 21050, चीक है, तो 21050 की strike को हम लेके चलेंगे, और उसको, उसकी calls को हम लोग sell off करेंगे, चीक है, 21050, यहां की calls हम sell off करते हैं, चीक है, trade performance कैसे रहेगा, हम 100 lots को sell off करेंगे, च 1CR capital के हिसाब से है, चीक है, और इसके साथ हम parallel hedge करेंगे, कितना near to 1 rupees, कितने lots, 200 lots, हम buy करने वाले है, 200 lots, चीक है, this will be the positions, तो यह हमने positions को perform किया, pay off graph would be looking like this, हमारे पास जो theta values हैं, इस समय की, that are approximately 1.52 lakhs, 1.52 lakhs का हमारे पास maximum gain रहेगा, या theta values रहेंगी, for this particular trade, चीक है, जो credits रहेंगे हमारे पास में, चीक है, यह सारे trades credit friendly होते हैं, theta इसमें हम लोग capture कर रहे हैं, चीक है, क्योंकि अगर हम sell कर रहे हैं, तो हमारा mainly, या तो ATM sell off हो रहा है, या nearby OTM sell off हो रहा है, इस case में nearby OTM है 21050, क्योंकि spot चल रहा है हमारा 21044 पे, किसी case के अंदर में nearby ITMs भी sell off हो सकता है, वो depend करता है, कि आप अपना, जो भी trade nearest strike अगर आप ले रहे हो, तो वो कौन सी है, जैसे for example, अगर यहाँ पे 21055 होता price, तब भी हम 21050 की call sell off करते हैं, चीक है, तो उस case में हो slightly ITM हो जाता, चीक है, बोट scenarios में हम nearest strike को हम लोग trade off करने व जाता है, या फिर इस trade की अगर covering होती है, तो उसे हम cover up करेंगे, चीक है, तो बहुत fast movement आई नीचे की तरफ में, चीक है, और stock RSI उपर की तरफ move करना start किया, और यह आपका MACDB light red हो चुका है, यहाँ पे, green bar formation के साथ में, तो मैं आपको बताया था कि advanced trading किस तरीके से होती है advanced coverings कैसे होती है, अब हम थोड़ा advanced level पर ही work up कर रहे हैं, तो advanced coverings को भी study करेंगे, चीक है, राइट, कि advanced coverings तब होती है, for example, अगर price, जैसे अगर sell trade है, उसको cover up करने वाले हो, buy करने वाले हो, तो advanced coverings क्या हो सकती है, कि अगर stock RSI उपर move करने लग गया, histogram has started rising up, चीक है, और उ तो dark rate से वो pink हो गया, चीक है, राइट, और similarly stock RSI started moving up, और उस दोरान के अंदर में अगर आपके green bar formation बनती है, which is non-touching, which is non-touching the, this HDLB lines, चीक है, राइट, तो उस case के अंदर में क्या कर सकते है, आप you can get the coverage done, प्रायरली, आप coverage को पहले कर सकते हो, चीक है, राइट, तो इस 1051 पे, 1051 पे हमारी इसकी coverings होंगी, चीक है, तो 10 बच के 51 मिनट पे हम लोग अपनी coverings करेंगे, देख लेते हैं, कि उस समय तक क्या P handles चल रहे थे, 1035 पे 32,000, फिर 46,000, 1,28,000, 1,31,000, and on coverage time 1,32,000, इतना profit हमारा इसके अंदर में आपका ये काफी सारा DK दे चुका है, चीक ह और यहाँ पे हमारे पास coverage point भी मिला हमें exit करने के लिए, तो we are going to exit the positions, कितने भी exit हो रही है, 6.25 पे, the position is going to get exited, चीक है, 6.25, तो आपका पहला trade cover up होता है, कोई chance नहीं मिला था दूसरे trade के लिए, इसलिए सिरफ एक single trade ही यहाँ परफॉर्म हुआ, let's move further, let's see next trade formations कब बनती ह है, और Q बनती है, चीक है, right, चीक है, तो आप अगर next trade formations को देखते हो, the next trade formations are at this particular point, चीक है, यह आपका 12 मर्च 11 बच के 9 मिनट पे approximately, चीक है, डेटास थोड़े study करते हैं, यहाँ पे हमें तो डेटास देखी रहे हैं, इसके अंदर में कि HTLB ने अपने self-peak break-up किया है, ची चीक है, पर डेटास को study करते हैं, कि डेटास क्या थे हो समय, क्योंकि डेटास एक bearish move के बाद में, एक bullish move आना start हो रहा है, तो let's see what the data's were on that particular time, चीक है, right, and वहां से हमें आगे idea लगेगा कि यह trade formation बनता, यह इसको लिया जाता कि नहीं लिया जाता, चीक है, although HTLBs इतना confirmed नह यहां से नीचे आया है, चीक है, यहां से उपर गया है, इसने अभी तक कोई अपना proper self peak break नहीं किया, कोई previous peak break नहीं किया, तो अभी तक यहां पर trade formation वैसे नहीं लेना चीए था, but क्योंकि इस trade के अंदर में stop hit हुआ है, इसलिए इस trade को include किया गया, ताकि आप इसको समझ प अपनी एक self peak को break करना चाहिए था, या किसी previous peak को break करना चाहिए था, तब जाके आप उस वाले trade formation को लेते, but इसको एक तरीके से study समझो, right, चीक है, कि एक ऐसा trade हम इसमें लेके चल रहे है, जिसका stop hit हुआ है, आगे जाके, and I want to take this particular trade, even if it's not fulfilling the criteria, जाकि आप सीख सको कि stop loss के दोरान में, कितने losses होते हैं, या क्या उसके अंदर में risk reward ratio maintained होता, हमें ये तो देख लिया कि profit हुआ, तो 1.35 lakh का profit generate हुआ, but अगर loss होता है, तो कितना loss होता है, तो we are going to study that thing out right now, चीक है, तो इसके लिए सबसे पहले data's पर चलते हैं, next trade के, चीक है, this will be the next trade, 11.09 पर, 11.09 पर, पर पहले आप चल लो, चीक है, 11.09, चीक है, and data's को study करते हैं, तो data's अगर हम देखते हैं, it has started inclining, PCR ने incline करना start कर दिया था, अभी तो पहले drop हुआ था PCR का, जब एक major move आया था नीचे की तरफ में, but 11.09 तक उसने incline करना start कर दिया था, that was bullish in that particular case, चीक है, right, और अगर हम बा जो हमारी selected strike होगी, 20850 की, उसका OI क्या है, और उसका PCR क्या है, चीक है, तो अगर उसको study करते हैं, that was also starting to move up, यह भी यहां से move up करना start कर रहा था, OIs भी, and PCR was also started to move up, चीक है, तो यह data's perfect थे, एक bullish data's perform हो रहे थे, चीक है, right, और अगर हम price actions को देखते हैं, चीक है, मतलब अग touching bar बनती है, delta bars के अंदर में, and एक piercing bar बन रही है, green color की price bars के अंदर में, तो यह हमारे लिए एक अच्छा entry बनता है, चीक है, although ज्यादा perfect entry हमारा तब होता कि अगर दोनों non touching हो जाती, चीक है, right, but this is also a good entry point itself in that case, चीक है, तो हमने देखना ही है, कि हमारा like trade कौन से point पे हुआ, तो 11 बच के 9 minute पे हमारा trade perform होता है, चीक है, and let's see उसके बाद कितना loss हुआ, क्या structuring रही, each and everything we are going to study in this, चीक है, right, तो 11 बच के 9 minute पे अपने trade entry के है, थोड़ा उपर ही entry हुआ है, नीचे नहीं हुआ है, क्योंकि एक बड़ी bar बनी है, उसके बाद में entry formations हुआ है, चीक है, let's see, कितना इसके अंदर में हमारा loss होता है, चीक है, तो इसका पहले आप spot price देखोगे, 20850, 20850 का spot price है, इसलिए आप कितने की put sell करोगे, 20850 की put sell करोगे, चीक है, जो भी nearby strikes होंगे, उनको हम sell off करेंगे, चीक है, कितने lot sell करने हैं, आपको 100 lot sell off करने है, और hedging में क्या करने व margins, चीक है, इसको आपने perform कर लिया, आपका trade formation कुछ इस तरीके से बन गया, pay off chart कुछ इस तरीके से नजर आएगा, चीक है, राइट, and now we are going to move further, अब हम आगे further move करेंगे, जब तक इसका trade formation बनता नहीं है, exit नहीं होता, चीक है, तो let's see further, and let's see कि कि क्या formations इसमें बनती है, तो HTLV उपर की तरफ में move करती है, चीक है, and price is dipping down, forming this particular shape, चीक है, and अगर उसके बाद में आपका ये stock RSI declining हो जाता है, चीक है, जैसे ये declining हो गया, and histogram also started to decline during that time, तो आप आप एग्जिट कर सकते हैं, positions को, तो हम यहाँ पे positions को exit कर सकते थे, चीक है, इस particular time पे, चीक है, but मुझे अ the p handle, तो इस समय अगर हम exit करते, तो हम इस position से, जो put वाली position है, करीबन 74,000 का profit grossing कर लेते, चीक है, राइट, जो कि हमें signal मिला, जो हमें एक criteria है, वो fulfill हुआ exit के लिए, but I want to show कि अगर हमारा stop loss hit करता है, जैसे आपका ये वाला point है, आपका entry point कितने पे है, यहाँ पे आपका HTL पीज़े हैं, जैक है, जैक है, जैक है, इसके नीचे HTL भी grossing करेगा, तो आप अपनी positions को exit करोगे, जैक है, तो आप ये अपको ये दिखाना चाहता हूं, कि यहाँ पे हम exit कर सकते थे, but अगर हमारा HTL भी इसकी नीचे चला जाता है, तो कितने का loss होगा, यह हमें देखना है, तकि हमें अपने risk reward ratio का idea लगे, जैक है, जैक है, although this can be exited on profit, but उसके लिए आपको advanced होना पड़ेगा, means you need to have complete understanding about the whole structure, जैक है, तो अगर उतना advanced structuring नहीं है, तो उसके लिए हमने यहाँ पे entry किया, औ और हम वेट करेंगे, HTL भी की नीचे PS in कर जाए, या फिर कोई clear divergence बन जाए, जहाँ पर हम अपनी positions को exit कर सकें, चीक है, तो इसको further move in करते हैं, देखते हैं further, चीक है, कि कहीं से हमें कोई point ऐसा मिल जाए, जहाँ पर हम लोग अपनी positions को exit कर सकें, चीक है, तो this is the point, यह point जह exactly 12 बजे का point, जहाँ पर अपनी position को हम लोग exit करेंगे, देखते हैं कितना loss उस दौरान के अंदर में हमें होता है, चीक है, तो 12 बजे के हिसाब से अगर हम देखते हैं, 11.39 पे around 55,000 का profit चल रहा था, 11.54 पे 29,000 का profit चल रहा था, इस position के अंदर में, चीक है, और 59 पे देखते कितने रुपीस का loss लेके जा रहे हो, around 8,000 का आप loss लेके जा रहे हो, है जिसको तो छोड़ दो, है जिस तो end तक चलने है, उसमें कोई problem नहीं है, चीक है, इस position से कितना loss लेके जा रहे है, हम 8,000 का loss लेके जा रहे है, अगर हम profit बुक किया, हमने कितने किया, around 1.34 lakhs का, और exit दे रही थी, जब 74,000 का अलड़ी profit चल रहा था, but my idea and my focus is just not to, obviously, जितना advanced होगे, उतना profit आप grasping कर पाऊगे, चीक है, right, but मेरा idea है, कि मेरा concept ये, कि आपको best to best case studies मिले, expiries की, ताकि आप HTLB system के master बन सको, चीक है, right, तो उसके लिए हम लोग इसके अंदर में stop booking करेंगे, बा 59.85 पर हमने entry किया, 61.85 पर हम अपने positions को exit करने वाले हैं, ठीक है, this is how secure the system is, ठीक है, 61.85 और इसकी live trading देखने के लिए Tuesday, Wednesday, Thursday, I do the live trading for this expiries, और you can connect back on WhatsApp, take, अगर I eligible रहा profile आपका, तो you can get entries to see the live trades and learn much more in advance, ठीक है, in expiries को आप advanced levels पे सीख पाऊगे, तो seat इसको हम book कर रहे हैं, इसको हम book करते हैं, at a price of around 61.85, 61.85, 61.85, okay, so that's the bookings, let's move further, let's see the further trade, हमारा next trade performance कब बनता है, कब उसकी formations बनती हैं, let's see, and then we'll analyze the HTLBs and the price outlets during that time, ठीक है, तो next trade formations बनती हैं, कुछ इस जगे पे, यह कैसे बनी, थोड़ा देख लेते हैं, HTLBs ने अपनी एक तरीके से self peak बनाई, नीचे आया, फिर HTLB उपर की तरफ में गया, जिसने अपनी वो self peak को break किया, तो यहां से आप buying के लिए focus करना start करोगे, इसके बाद price ने नीचे dip किया, HTLB के नीचे, and फिर आपको order flow analysis से स्नाइपिंग मिला, जो की करीबन इस point पर स्नाइपिंग मिला, इस दुरान के अंदर में हम data भी study कर लेते हैं, what exactly were the data's, ताकि हमें एक understanding मिले उस दुरान के अंदर के data's क्या थे, तो चलते हम next rate पे, बारा बच के 20 मिनट पे rate formation बना, ठीक है, data's कुछ इस तरीके से थे हमारे पास में, जिसमें PCR was moving, कुछ time के लिए इसने halt किया नीचे के दरफ में, अगें इसने शाप move लिया उपर के direction के अंदर में, तो इस पॉइंट पे 1228 पे it was moving up, जिक है, अगर उस दुरान के अंदर में हम बाकी data's को study करते हैं, जिक है, तो कुछ इस तरीके से हैं, कि price PCR was moving up, then उसने drop लिया नीचे के तरफ में, then it started moving up, तो finally ये upward direction के अंदर ही move कर रहा था, similarly OIS ने भी एक rise लिया था, then it started moving down, then further again it started moving up, तो जो हमारा entry point था उस दुरान के अंदर में, इसने upward direction के अंदर में movements ली थी, तो ये हमारे लिए perfect point बना, इस दुरान के अंदर में अगर हम snipings देखेंगे, तो snipings would have been a non-touching bar, green formations यहाँ पे, चिक है, and एक piercing bar over here, चिक है, तो ये formation हमारा बनता है, snipe करने के लिए trades को, चिक है, तो 12 बच के 28 मिनट पे exact rate formations data confirmed है, हमें confirmations देते हैं data, STLB price का confirmation अलड़ी मिल चुका था, order flow ने हमें एक अच्छा sniping दिया, 12 बच के 28 मिनट पे, इस trade को हम perform करेंगे, चिक है, we'll capture the particular trade at 12.28 PM, चिक है, इसे capturing करते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले spot को देख लेंगे, spot is at 20.869, 20.869, 20.850 को आप sell-off करने वाले हो, चिक है, नो, आप buying के लिए करेंगे, तो 20.850 को आप buy करने वाले हो, आप puts को आप sell-off करने वाले हो इस दोरान के, ठीक है, तो 20.850, ठीक है, इनकी puts को आप sell-off करने वाले हो, इस case में आपकी यह आपकी obviously otm puts हैं चीक है all right income sell off करेंगे 50.55 पर sell off हुआ hedges लेने के कोई जूरूब नहीं थी क्योंकि hedges आपके पास हैं चीक है and आप further move करते हो to see how exactly the trade performance would have been अभी आपके पास में जो final max profit आ सकता है that is approximately 3.15 lakhs चीक है current P&L जो चल रहा है आपका 1.19 lakhs को चल रहा है so let's see how exactly the trade performed during that time और क्या structuring सोई चीक है इस दौरान के अंदर में let's see further कि क्या performance रही क्या structuring से रही चीक है तो आप इस दौरान के अंदर में हमें देखने को मिलता है कि price has moved up price यहां से upward direction के अंदर में movement लेता है चीक है and obviously आपका stop loss क्या था आपका stop loss था जो आपका entry point है जहां पर आपने एंटर किया चीक है राइट महां की जो htlb थी अगर price इससे नीचे होता तो price ले ले लेते है अगर htlb यहां पर है तो htlb लेके चलोगे htlb अगर इसके नीचे cross कर जाती है अपनी positions को आप exit करते बट htlb is moving up चीक है और दुबारह ऐसे हुआ कि eventually price and htlb दोनों उपर की तरफ में move किये htlb ने अपने previous peak को break किया चीक है राइट फिर price ने वहां से नीचे की तरफ में dip down दिया अब यहां से आप order flow को sniping देख रहे होगे और order flow ने जिस point पे trade दिया वहां पे आप trade entries को snipe कर लोगे चीक है राइट तो इस दुरान के अंदर पहले data देख लेते हैं and then फिर हम order flow के इंदर में कुछ इस तरीके से है कि PCR वाज यहां से उपर की तरफ गया था फिर नीचे की तरफ इसने होड लिया था अब यह अगेन उपर की तरफ में move कर रहा था 1259 पर राइजिंग सिमिलरली अगर हम इसमें देखते हैं चिक है अगर आप इसमें देखते हो और थोड़ा क्लियर देखते हैं इसको नीचे से प्रॉपर तरीके से चिक है यह कितने का है 1259 गया राइट यहां देखते हैं तो यहां अगर आप इसको देखते हो तो यह नॉन टॉचिंग है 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 तो अगर उनमें से एक भी डॉजी बनता है, तो you can take it up, चेक है, राइट, तो आप trade formation यहाँ भी ले सकते हो, यहाँ भी ले सकते हो, इन दोनों के अंदर में, चेक है, तो यह आपके entry points रहेंगे, around 1259 का, आपका entry point है, चेक है, 1259 पे आप चलोगे, and अपनी trade की entry करने वाले हो, आप इस दोरान के अंदर में, चेक है, so this, सबस्वाइल, spot देख लेते हैं, spot is 20879, 20879, तो आप put sell-off करने वाले हो, आप कितने की put sell-off करोगे, nearby strike क्या है, 2900, चेक है, is a nearby strike, तो 2900 की strike को आप sell-off करोगे, चेक है, 2900 की puts को, आप sell-off करोगे, 100 lots इसके आप sell-off करोगे, चेक है, and credits कितने होंगे फिर हमारे पास में, approximately max profit can go to around 5.39 lakhs, चेक है, 1.84 पे हम अलरड़ी चल रहे हैं, let's move further, let's see कि हम इन positions को कब exit करते हैं, चेक है, तो movements further चलती ही, right, कुछ divergence formations मुझे नजर आ रही है, and पहली divergence formations पे हम लोग पहली positions को exit करेंगे, over here we can see, first time, चेक है, divergence formations बननी start हुई, अभी तक क्या था, RSI उपर चल रहा था, अब stock RSI ने नीचे की तरफ में decline दिया है, similarly, histogram ने भी नीचे की तरफ में decline दिया है, light green अलड़ी हो चुका है, advance selling आप इस point पे भी कर सकते थे, right, क्याकि non-touching red bar बन रही है, almost, चेक है, या फिर आप यहाँ पे नहीं update formation कर पाए, तो आप जब यह red color में change होता है, HDLB, तो आपका final confirmation होता है, यहाँ पे अपनी positions को exit कर सकते हो, almost दोनों similar prices हैं, इसलिए आप कोई भी लेकर चल सकते हैं इसके इंदर में, आपका target कितना प्रॉफिट का, it was approximately 1-5 के एसाप से, it was around 3 lakhs, right, जो हम starting में pre-define कर लेते हैं, कितना target है हमारा, ठीक है, it was around 3%, 3% means 1CR का 3% कितना हो गया, 3 lakhs, तो हम लोग already 3 lakhs के profit पे पहुंच चुके हैं, 3.15 lakhs के profit पे already sitting है, ठीक है, right, तो हम इसको final end तक लेके चलेंगे, इन positions को, and we'll see कितना इसमें pre-endal generate होता है, चीक है, तो next 15 minutes से आगे करते हैं, and let's see, 3.47 lakhs, final exit हमारा कितने पे था इसका, करेबन करेबन आपका exit था इसका 145 पे, चीक है, 145 means कि 147 पे आपका exit है इस position का, 145, 146, 147, तो profit was approximately 3.65 lakhs, इसमें इस position को आप exit करोगे, and किस position को exit करोगे, जो पहले वाली position होती है, उसको आप पहले exit करते हो, चीक है, alright, तो पहले वाली position कोई से थी, 50.55 पे, उससे चल रही है, इसमें 16.65 पे, 16.65 पे, दूसरी position आपके पास में है, जो 56 पे traded थी, 28 पे चल रही है, उसको अभी आप hold रखोगे, अब सिर्फ आपके पास में एक puts हैं, जो आभी holded है, let's move further and see कि वो किस समें exit होती है, तो आपके बच चुके हैं, चीक है, right, तो वो कुछ इससे में exit होती है, अलड़ी divergence देख रही है हमें clear, we can see clear divergence formations from here, histogram भी decline कर रहा है, divergence भी form हो रही है, and यह हमें advanced selling मिलती है, इस जगे पे non-touching bar, जो कि declining histogram, divergence के अंदर में declining histogram and declining RSI, stock RSI के formation में non-touching red color bar, यहां form मिलती है हमें, तो हमें इस वाले position अपने position को exit करेंगे, second position को, which is exit at around 2003, 2003 का मतलब 2006 के case की closing होगी, दो बच के 6 मिनट पे आप इस position को, final position को exit करोगे, ठीक है, and profit चल रहा है 3.99 lakhs, दो बच के 6 मिनट पे profit चल रहा है around 4.05 lakhs, तो 4.05 lakhs पे आप इस position को exit करोगे, और इस समय क्या price है, 17.85, 17.85 पे में इस position को exit करने वाले हैं, ठीक है, 17.85, अब पहले लिए कोई positions open नहीं है, 2 बच के 6 मिनट अलड़ी हो चुके हैं, अगर 2 बच के 30 मिनट तक को नए trade formation बनता, तब हम उस trade को लेते, नहीं तो हम trade formations में कोई trade नहीं करने वाले, 2 बच के 30 मिनट यहीं पे हैं, ठीक है, ठीक है, तो कोई trade formation उसके बाद में नहीं बना, ठीक है, राइट, इसलिए we are not going to take any kind of further trades, in this case, ठीक है, और आपका final profitability कितना रहता, 2.05 lakhs, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह trade formation बन सकता था, जिससे यहां से इसने नीचे की तरफ में HTLP ने आया, और फिर उसने एक self peak बनाई, उसको उसने break किया, तो यहां कुछ ना कुछ trade formation बन सकता था, एक तो वो final time के पास में था, बट यहां trade formation बन सकता था, 2.30 तक यह rising चल रहा है, ठीक है, राइट, 2.30 तक यह rising चल रहा है, तो इससे में आप sell trade formations नहीं ले सकते हो, इसलिए यह sell trade formation नहीं बना, 2.30 के बाद आपको देख नहीं नहीं है, and this was the final exit for you, this was the final exit for the positions you have taken into, ठीक है, राइट, so यहां पे आप अपनी position को exit करते हो, final profits कितने हैं आपके, आप दोनों अपनी hedger positions को exit कर लेंगे, 0.3, चेक है, and यह आपकी है, 0.15, 0.15, चेक है, P&L है 405, 400, तो 45,400 आपका final P&L है, चेक है, इसको update कर लेते हैं, जो भी यहां पे अब हम कर रहे हैं, वो life, हम, life trades तो हो ही रहे हैं, ठीक है, तो those who are seeing the life trades, उनको तो सारे कुछ पता ही होगा, वैसे भी, चीक है, but उसके इलावा, यहां पे हम simulate भी कर रहे हैं, ताकि जो life trades नहीं देख पाए हैं, उनका simulation से idea लग जाए, कि कैसे profitabilitys generate होती है, और simulations भी हम, जो भी यहां पे feed है, जो भी यहां feed कर रहे हैं, वो सब कुछ life simulate करने के बाद में, ही यहां पे हम feed कर रहे हैं, life trade करने के बाद में, फिर life simulate करने के बाद में, आपके सामने, then it has been updated over here, इसी तरीके से last 50 expires को trade किया गया है, last 12 sessions, मतलब करेबन करेबन यहां से लेके यहां तक है sessions, तो हम expires के यहां पे अलड़ी लेके आ चुके हैं, अब जितनी भी expires हैं, चाहिए वो Tuesday हो, Wednesday हो, Thursday हो, मतलब Fin Nifty, Bank Nifty, Nifty की, किसी भी expires को हम छोड़ेंगे नहीं, सारी expires का case study live रहेगा, इसलिए channel पे अच्छे तरीके से focus करना, ताकि आप इनकी mastery expires की mastery कर सको, HTLB की mastery करने के बाद में, आपका अना केवल expires की mastery होगी, इसी से आपके swing trades की mastery होगी, ठीक है, राइट, on every single expires, और बहुत छोटे से risk के साथ में आप एक reward को achieve करोगे, ठीक है, राइट, तो इस expiree के अंदर में around 4% का ROI gross in हुआ, live हमने इसको देखा, और इसी simulations, इसी live trades को देखने के लिए, या इनको समझने के लिए, studies को in-depth करने के लिए, volunteer act करना अपने region के अंदर में, तब मेर से आप connect up करना on WhatsApp, जो भी help चाहिए होगी, you can get that particular help in that case, और इन sequences को, बट आप ध्यान रखना की, इस type की trading को करने के लिए, ideal capital size is around 1 CR+, minimum capital size has to be around 25-30 lakhs at least, ठीक है, then ही आप इन trades को perform करो, नहीं तो, तब तक के लिए, आप अपने सिर्फ investments पर focus करो, जब भी market crash down करती है, आप अच्छे scripts के अंदर में, जो top 10 equities है, जैसे TCS हो गया, आपका like HDFC bank हो गया, जो top 10 equities है, उनके अंदर में invest कर सकते हो, चिक है, right, अगर कुछ भी नहीं पता तो आप ये काम कर सकते हो, चिक है, right, but obviously investments का एक criteria होता है, वो investment series में आने वाला है, चिक है, और जब capital size is more than 25, then you can smartly gain revenues through hedgings, चिक है, right, and उसके लिए सबसे important है, expiry hedging को समझना, which I am trying to explain you, trying to give my energies and explain you, कि किस तरीके से इसकी mastery करनी है, HDLB, चिक है, तो learn specifically from it, और obviously, जितना सीख रहे हो, उसको use करो, और अपने रिजन के अंदर में वालन्टी अर्ट करो, और तन यू रहे हो, और अपने रिजन के अंदर में वालन्टी अर्ट करो, then you will be able to connect back with me, अगरा प्रफाल इलिएबल रहो, तो you will be able to learn live, by watching the live trades, during the live expiries, take care, peace out.